नमस्कार दोस्तों, आपका gkt20 में पुनः बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बाल विकास व शिक्षा शास्त्र से संबंधित Samanya Gyan के कुछ प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, हिंदी शिक्षण को प्रभावशाली बनाने हेतु उपयुक्त सामग्री है। और इस प्रश्न का सही जवाब है सी, श्यामपट्ट। प्रश्न क्रमांक दो, प्राथमिक स्तर पर बच्चे किस प्रकार की कविताएं करते हैं? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी, जिनमें लयात्मकता हो। प्रश्न क्रमांक तीन, उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य है। और इस प्रश्न का सही जवाब है बी, छात्रों का पिछड़ापन दूर करना। प्रश्न क्रमांक चार, अंजलि अक्सर लड़का को लका, कमाई होने लगी को कमाई होगी लिखना जैसी गलतियां कर बैठती है। यह इस ओर संकेत करता है कि। और इसका सही जवाब है डी, अंजलि के विचारों की तेज गति के साथ उनकी लेखनी नहीं चल पाती। प्रश्न क्रमांक पाँच, पहली कक्षा में मातृभाषा का शिक्षण किससे प्रारंभ करवाना चाहिए? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए, अक्षर ज्ञान। प्रश्न क्रमांक छह, भाषा शिक्षण में अधिगम सामग्री की प्रमुख चुनौती है। और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, विषय वस्तु के कठिन स्थलों का उचित स्पष्टीकरण करना। प्रश्न क्रमांक सात, भाषा सर्वोत्तम साधन है विचारों तथा भावों के। और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, इनमें सभी का। भाषा सर्वोत्तम साधन है विचारों तथा भावों के संक्रमण का, संकलन का तथा आदान प्रदान का। प्रश्न क्रमांक आठ, वंशानुक्रम से संबंधित चूहों पर प्रयोग किए। और इसका सही जवाब है सी, मेंडल ने। प्रश्न क्रमांक नौ, अधिगम में उत्तेजनाओं की अनुक्रिया होती है। और इस प्रश्न का सही जवाब है ए, एक या अधिक। प्रश्न क्रमांक दस, सीखने की विशेषता है।
और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, उपरोक्त सभी। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, निम्न में से कौन सा कारक वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, ये सभी, भोजन, व्यायाम व ग्रंथियों की क्रियाशीलता। प्रश्न क्रमांक बारह, भाषा शिक्षण के अंतर्गत भाषा के अधिग्रहण हेतु सबसे प्रबल पक्ष है। और इसका सही जवाब है ए, सूचना तथा पढ़ना। प्रश्न क्रमांक तेरह, व्यक्तित्व भिन्नता का प्रमुख आधार है। और इसका सही जवाब है डी, ये सभी, अधिगम, रुचि, लिंग भेद। प्रश्न क्रमांक चौदह, माध्यमिक स्तर पर विविध कक्ष कक्षों में भाषा शिक्षण के अंतर्गत निम्न में से क्या उद्देश्य प्राप्त करने की चुनौती होती है? और इसका सही जवाब है डी, उपयुक्त सभी। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, प्रोजेक्ट पद्धति का चरण है। और इसका सही जवाब है ए, प्रयोजनशीलता। प्रश्न क्रमांक सोलह, जो व्यक्ति सहानुभूति के गुण से वंचित है उसे शिक्षक नहीं बनना चाहिए, यह कथन है। और इसका सही जवाब है बी, ड्यूवी का। प्रश्न क्रमांक सत्रह, उत्तम शिक्षण की विशेषता होती है। और इस प्रश्न का सही जवाब है सी, सहयोगपूर्ण एवं बाल मनोविज्ञान के अनुकूल। प्रश्न क्रमांक अठारह, बच्चों में लेखन कौशल की समझ का विकास कैसे किया जा सकता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, ये सभी, कहानी बोलकर, श्यामपट्ट पर लिखाकर या निबंध लिखवाकर। प्रश्न क्रमांक उन्नीस, पर्यावरण बाहरी वस्तु है जो हमें प्रभावित करता है, यह विचार है। और इसका सही जवाब है ए, रॉस का। प्रश्न क्रमांक बीस, मौलिक चिंतन संभव है। और इसका सही जवाब है डी, मातृभाषा द्वारा। प्रश्न क्रमांक इक्कीस, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है, यह कथन है।
और इस प्रश्न का सही जवाब है सी ड्रेवर का। प्रश्न क्रमांक बाईस, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवन योग्यताएं प्रस्फुटित होती है, यह कथन है। और इसका सही जवाब है ए हरलॉक का। प्रश्न क्रमांक तेईस, अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक है। और इसका सही जवाब है ए कोहलर। प्रश्न क्रमांक चौबीस, शैक्षिक दृष्टि से बाल विकास की अवस्थाएं हैं। और इसका सही जवाब है डी ये सभी, शैशवावस्था, बाल्यावस्था व किशोरावस्था। प्रश्न क्रमांक पच्चीस, हम करके सीखते हैं किसने कहा? और इसका सही जवाब है बी योकम ने। प्रश्न क्रमांक छब्बीस, अधिगम का अर्थ ज्ञान के अतिरिक्त प्राप्त करना है। और इसका सही जवाब है बी अनुभव। प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों की अभिवृत्ति साधारणतया आधारित होती है। और इसका सही जवाब है ए उनके अभिभावकों की चित्तवृत्ति पर। प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, आप एक अति सक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे? उसका सही जवाब है सी उसे श्यामपट्ट आदि साफ करने का काम देंगे। प्रश्न क्रमांक उनतीस, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पाठ योजना में शामिल नहीं है? और इसका सही जवाब है ए योजना की दृढ़ता। प्रश्न क्रमांक तीस, छात्रों के अधिगम में किसके द्वारा सर्वाधिक रुचि जागृत होती है? और इसका सही जवाब है बी दृश्य श्रव्य सामग्री द्वारा। प्रश्न क्रमांक इकतीस, पुनर्बलन सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। और इसका सही जवाब है बी हल ने। प्रश्न क्रमांक बत्तीस, शिक्षा की किंडरगार्टेन पद्धति का प्रतिपादन किया। और इसका सही जवाब है सी फ्रोबेल ने। प्रश्न क्रमांक तैंतीस, कक्षा में जो विद्यार्थी प्रश्न पूछते हैं उन्हें। और इसका सही जवाब है बी कक्षा चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। प्रश्न क्रमांक चौंतीस, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण कौन है?
और इसका सही जवाब है डी, शिक्षक। प्रश्न क्रमांक पैंतीस, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है। और इसका सही जवाब है डी, इनमें से सभी, व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में व अनुशासन में। प्रश्न क्रमांक छत्तीस, सीखने की खेल विधि उपयोगी है। और इसका सही जवाब है सी, बाल्यावस्था हेतु। प्रश्न क्रमांक सैंतीस, वातावरण वह प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जिन्स के अतिरिक्त रिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करता है, यह कथन है। और इसका सही जवाब है बी, एनास्टासी का। प्रश्न क्रमांक अड़तीस, यह मत किसका है? शिक्षक को अपने कार्य के सफल संपादन के लिए व्यवहारिक मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। और इसका सही जवाब है बी, मॉन्टेसरी का। प्रश्न क्रमांक उनचालीस, एक बालक में भाषा अधिग्रहण करते समय सर्वप्रथम प्रयोग होता है। और इसका सही जवाब है सी, निरर्थक शब्दों का। प्रश्न क्रमांक चालीस, यदि बालक में अक्षरों एवं शब्दों के सही आकार, क्रम तथा अक्षरों और शब्दों के बीच की दूरी से सही अंतर को समझने की योग्यता का विकास करता है तो बालक को कौन सी दक्षता का प्रशिक्षण देना चाहिए? और इसका सही जवाब है सी, लिखने संबंधित दक्षता का प्रशिक्षण। प्रश्न क्रमांक इकतालीस, शिक्षण का उद्देश्य है। और इसका सही जवाब है सी, उपयोगी ज्ञान प्रदान कर छात्र का सर्वांगीण विकास करना। प्रश्न क्रमांक बयालीस, वंशानुक्रम तथा एक दूसरे के पूरक है। और इसका सही जवाब है बी, पर्यावरण। प्रश्न क्रमांक तिरालीस, दृश्य श्रव्य उपकरण दिखाने वाले को व्यक्तियों, घटनाओं, वस्तुओं और कारण तथा प्रभाव संबंधों के नियोजित अनुभवों से लाभ उठाने का अवसर देते हैं। यह कथन निम्न में से किसका है? और इसका सही जवाब है बी, क्रो एवं क्रो का। प्रश्न क्रमांक चौवालीस, बालक से यह कहना घर गंदा मत करो कैसा निर्देश है? और इसका सही जवाब है ए, निषेधात्मक। प्रश्न क्रमांक पैंतालीस, बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? और इसका सही जवाब है सी, सामूहिकता की भावना। प्रश्न क्रमांक छियालीस, अधिगम को प्रभावित नहीं करता है।
और इस प्रश्न का सही जवाब है सी, नियोजन। प्रश्न क्रमांक सैंतालीस, यह विचार किसका है? क्योंकि दो बालकों में समान योग्यताएं या समान अनुभव नहीं होते हैं, इसलिए दो व्यक्तियों में किसी वस्तु या परिस्थिति का समान ज्ञान होने की आशा नहीं की जा सकती। और इसका सही जवाब है बी, हरलॉक का। प्रश्न क्रमांक अड़तालीस, वर्तमान समय में स्कूलों में मैत्री और प्रसन्नता का जो वातावरण दिखता है उसका कारण है। और इसका सही जवाब है सी, मनोवैज्ञानिक उपचार। प्रश्न क्रमांक उनपचास, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए? और इसका सही जवाब है बी, सामूहिक खेल एवं रचनात्मक कार्यों के माध्यम से शिक्षा दी जानी चाहिए। प्रश्न क्रमांक पचास, अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन है। और इसका सही जवाब है सी, स्किनर का। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही इसी प्रकार की अन्य और वीडियो के लिए हमारे चैनल GKT20 को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।